हेलो गाइज वेलकम बैग तो माई यूटूब चैनल ग्रूमिंग और सेल्फ मैंस मैं हूँ आपका यार आपका भाई और आपका ही दोस्त आसीज और आपको जैसे पता ही है कि मैं इस चैनल पे मैंस फैसन ग्रूमिंग और लाइफ इस्टाइल सेटेड बहुत सारे वीडियो कोचा कि आपके साथ इसकी अन्बॉक्सिंग और रिव्यू आपके साथ सेयर करूं जिससे आपनों को हेल्थ मिले अगर आप वेवकूब डॉट कॉम से कोई भी चीजे बाई करते हैं तो उसकी क्वालिटी कैसी है उसकी फिटिंग कैसी है उसकी प्राइज रेंज कैसी है य इसको मैंने ओपेंड कर लिया है मैं ओपेंड करके दिखाता हूं यह जो लिफाफे पोस्ट आफिस टाइप की लिफाफे के अंदर टीशर्ट की पैकेजिंग है पैक है उसके अंदर तो आप देख सकते हैं पैकेजिंग था वेवकूब डॉट कॉम का यह काफी इंट्रेस था है तो मैं इसे ओपेंड करूँगा और आपके साक्के रिव judgments करूँगा कि कैसा है तीशर्ट इसकी प्राइजरेंज कैसी सबसे पहले कर्ले के आता हूं आपके सामने आप के सकते हैं यह वाईड टरका फूल स्लीब कर टीशर्ट है मैं इसे ओपेंड करके देखा रहा हूँ यह कुछ इस टाइप का है इसकी स्लीव पूरी फुल स्लीव है और राउंड एक का टीशेट है इसका जो नेक है वो राउंड है इसके आपको वीनेग भी मिल जाते हैं बहुत सारें और ने आपको ना फ़सं करहा और ने इस नियौन ब्लैक ब्लू वाइट औरेंज पिंक बहुत सारे कलर आफ्सेंस मिल जाते हैं वेफूफ डॉट कॉम में जो एक बहुत अच्छी बात है वेफूफ की इसलिए लोग आजकल ज्यादा फ्रिफर कर रहे हैं इसकी प्राइज भी काफी मीड है चलिए ये बात तो होत से बिलकुल इसे पॉइंटेड नहीं करता है अब मैं इसके कलर की बात करूं तो इसका प्राइज टी थी क्वाईब था जो डिसकाउंट के टाइं में मुझे तो सिस्टी नाइन के आसपास का रिसीव हो गया है 10% इंस्टेंट डिस्काउंट मिला है मुझे सारे टीशेट में टोटल चार वाई किये थे तो 1000 सूपर वाई करने पर 10% का डिसकाउंट था तो मैंने चार टीशेट वाई के तो आलमूस्ट वन थाउजन सूपर तो होई गया था तो मुझे दस परसेंट का उप मिला तो वह 269 के आसपास के एक टीशेट रिसीव हुआ और 269 में अगर ऐसा टीशेट मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है तो वह बात को से कलर और फैब्रिक की अब मैं बात करूँ का इसके फिटिंग की तो फिटिंग आप देख सकते हैं मैंने इसे ट्राइब किया है यह ठोड़ी सी लार्ज है जबकि मैंने मीडियम साइज वाई किया है और मुझे मीडियम साइज ही लगता है मैंने आज तक जो लोकल मेर्केट से भी वाई किये कपड़े तो मैं मीडियम साइज कही कपड़े पहनता हूं तो मुझे मीडियम साइज लगता है पर मैंने इसे मीडियम साइज ही मगाया और यह मुझे थोड़ी सी हलका सा बड़ा लग रहा है आप भी देख सकते हैं यह है तो मैं से एक्षेंज करूंग अब देखते हैं फेस्व साइट पेसी को ऊप्वोगा इसलिए नहीं है अगर फिटिन के अलावा में ओवरall run की बात करूं इस टी साइट की तो ओवर ओल रिव्यू में मैं इजे हेंडर में 90 परसेंट दूंगा क्यों अब मैं वाइट के बाद आपने सेकेंड ऑप्शन की तरफ जाओंगा तो वो है रेड कलर का फुल स्लीफ टी सेट यहां दोस्तों आप देख सकते हैं मैं इसे ओपन करके आपको दिखा रहा हूं यह ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप से पैकेजिंग है इसका जो कलर हो आपको क्लियरली वीजिवल हो रहा होगा अब मैं बात करूंगा इसकी क्वालिटी की तो इसका कि फैब्रिक काफी अक्षी है और इसके फिटिंग की मैं बात करूं तो इसे भी मैंने M साइज जीवाई किया था पर आप बगल में देख सकते हैं कि मैं इसे ट्राइब कीया है मैंने इसकी फिदिंग मिल्कुल फिट है मेरे तो मैं इसे रीटर नहीं करने वाला हूं बांक इसे देख भी सकते हैं पहनने के बाद मेरे विल्कुल फिट है कहीं से भी लूज नहीं है तो इसके फिटिंग में मैं हैं अच्छे से फिट आई है अब मैं प्राइज की बात करूं तो सेम यह भी से 325 रुपए इसका एक्ट्चुल फ्राइज था सेल टाइम में बटे डिसकाउंट के साथ 269 रुपए में ही मुझे रिसीव हो गया है अगर आप डेली यूज में कोई टी सेट ढूंड रहे हैं तो इन्होंने टी सेट का एक भरपूर कलेक्शन अपने वेबसाइट पर रख पसंद आया आप हम चलते हैं अपने थर्ड टी सेट की ओर यॉन औरेंज फुल स्लीप टी सेल जी हां दोस्तों इसकी पैकेजिंग सेम है यह ओपन करने के बाद आप देख सकते कुछ इस टाइप का इसका कलर है कलर आपको क्लियरली विजिवल हो रहा होगा यह कुछ इस ट सारे कलर है मैं सारे के की सट बाई कर लूँ अपने वाड्रोब पर एड कर लूँ और इन्हें पूरे साल ठंडी गर्मी बरसाथ पहनते रहूं पर ऐसा पॉसिबल नहीं था मैंने चार इसलिए लिए हुए हैं अच्छ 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 कलर जो मैं आपको इस्कूल भी पहन सकते हैं कलर के बाद हम इसके फैवरिक की बात करूं तो फैबरिक जैसा मैंने पहले दोनों टीषर्ट के लिए बोला फैबरिक इसकी काफी अच्छ यह सेम कॉर्टन जो इनका दावा रहता है कि प्योर कॉर्टन है तो हाँ यह कॉर्टन ही है जो ट्राइ कि कोई टीशर्ट आपके फिट आ रहे हैं कोई टीशर्ट आपको थोड़ी सी लूज आ रहे हैं अब मैं बात करूं इसके प्राइजेंज की तो इसका भी प्राइज 325 रूपय था जो डिस्काउंट के साथ सेम तू सेम सेल में मुझे अब न्यूऑनिस औरन्ज के बात बात करेंगे न्यूबूस ग्रीघर टीशर्ट की जिए दोस्तों मैं इसे हाफ स्लीप का वाई किया था क्योंकि अल्मोस मैंने तीन टीशर्ट वाई कर लिए घ्रुकुंअ फुल स्लीप के तो मैंने सोचा कि क्यो ना मैं दो टीशर्ट ही है उसमें आप फैब्रिक के मामले में आप इसे हेंड़ आफ हेंड़ दे सकते हैं और यह वास करने के बाद भी इसके कलर में कोई प्रॉब्लम नहीं है इसका कलर भी बहुत जल्दी फेड नहीं होता है इस मामले भी वेवकूप की एक अच्छी बात है आप देख सकते हैं मैंने से इस स्माल साइज में बाई किया था और याफ मुझे कफी अच्छे से फीट आ रहा है आप देख भी सकते हैं मैंने से ट्राइब किया है या ट्राइब करने के बाद कुस्छ इस ट्राइब नहीं के मामले में अगर आपकी हैट पांचफूट शाइच के आस पास है या फिर 5.5 इंच या 7 इच मेरी हाइट 5.6 इंच की है और आप देख सकते हैं कि यह मेरी बिल्कुल पर्फेक्ट आ रहा है तो आगर आपके हाइट इसके आसपास है तो आप एस साइज की तरह जा सकते हैं, अगर इसके जादा है तो फिर आप M ले सकते हैं definitely, इसके प्राइस में काफी सेल भी होते हैं तीन चार टीशाट आप आप करों तो अगर आपको थाइसो और तीन सो के अंदर एक अच्छा सा टीशाट डेली यूज के लिए मिल जाए तो इस अच्छी बात कुछ होने नहीं वाली है मेरे हिसाब से अब याउन इस दिन के बाद लास्ट में जो तो है ब्लैक तरट का टीशाट आप देख सकते हैं इसे ओपेंड करने के बाद या है कुछ इस टाइप का है इसे भी मैंने एस साइज का पाई किया था और यह मुझे फीटिंग के मामले में बिलकुल फीट है मैं इस साइज पर जो हाफ टीशाट की फीटिंग की बात करू तो इस मामले में मुझे बिलकुल भी डिसपॉइंट होनी की ज्वयत नहीं है क्योंकि यह कापी ज्यादा अच्छा है फीटिंग के मामले में और जैसे मैं पहले चार टीशाट के लिए कहा है कि इसका जो फैब्रिक है वो भी कापी अच्छा है और यहां कलर फेडिंग भी इसकी नहीं होती है कि प्राइजिंग में 269 के आसपा से मुझे रिसीब हो गया था मैं साइटी सट कर लिंग डिसके दूंगा आप वहां से पाई कर सकते हैं कोई प्रमोशन नहीं है ना वेपको वालों ने मुझे पैसे दिया है इन सब चीजों के लिए मैं इसका जैनुए कर रहा हूं मैं आपके साँ श्राइब कर रहा हूं कहraszam सीजिए को सब्सक्राइब करें और कौन से चीज़े नहीं का इसा अगा आपको वीडियो ज़रूर मुझे बताएगा कमेट सक्षन में भी आप बता सकते हैं और साइस रेटर जो भी इसी वह आप अपने इस चैनल पर लेके आऊंगा क्योंकि हमारा ही आपको गूरूम करने आपको फेशन लाइप स्टै